वेरी गूद मौूर्निंग फ्रेंद्स एक और इंटरस्टिंग केज देके हैं और ईक remedy को समझते हैं तो है क्या कि इह जो हमारे जो प्रैक्टिस है उसमें बहुत सारे ऐसे प्रशन्ट होते हैं जो रूटीन में देखने को मिलते हैं और उसी रिमेडी के प्रिशन बहुत कॉमन होते हैं ठीक है तो इसलिए मैं कॉमन कॉमन रिमेडी के ज्यादा वीडियो पोस्ट करता हूं और अभी सबसे पहले हमको ना बिंग अ बिगनर्स इन रिमेडी को समझना होगा तो एक छोटे स से गाउं से आया था ठीक है तो इसको यह प्रोब्लम हो रहा था कि अभी उसको तीन-चार साल से रेगुलर सर्दी बनी हुई है कभी ठीक हो जाती कभी वापस जाती कभी ठीक हो जाती है और उसको कुछ लिवकोडर्मा ओ सवरी लाइपोमा की गांट थे ठीक है लाइपोम नोस ब्लॉक होता है कान दर्द करता है छीके आती है कुछ भी ठंडा पीता हूं तो इससे यह प्रोब्लम हो जाता है जिसको लेकि मैंने खटाई छोड़ दिया उससे भी होता था इसलिए मैंने छोड़ दिया कोई भी फ्राइस समान नहीं खाता हूं मीठा भी बंदगर द लगती है ठीक है अलोपैथी लिया अलोपैथी में तो वहर बार मुझे मॉन्टी मॉन्टी लिकॉस्ट दे देते हैं कि रात में एक गोली खाया करो तो ऐसे थोली काम चलेगा अग्यों साब और अलोपैथी दवाईयां ज्यादा मैं खानी सकता गर्म करती है मुझे मुझे सूखने लगता है विचयन ही होती है ठीक है बहुत सारे डॉक्टर्स को दिखा दिया वह वही दवाईयां लिखते हैं इविन मैंने अहरुएद में भी इलाज ले लिया अब किसी भी रिमेदी से कोई भी फाइदा नहीं मिल रहा है तो फिर मैंने एक फ्रेंड ने मुझे बताया था कि आपके यहां चले चले जाओ तो आपका इलाज हो सकता है तो फिर मैंने यहीं सोच के एक बार मैंने कहा कि आपको एक बार दिखा दिया जाए तो मैंने कहा और तो बोलता है कि मैंने घरेलू नुकसर भी अपनाए उबला पानी पिया काली मिर्च अधरक जितने भी यह सारे घरेलू उप्चार होते ना वो सब भी किया अब गर के लोग बोलते था है मैं वहीं करता था तो बट किसी भी रिम्हीर्स से कोई भी फैदा नहीं हो रहा है फिर एक दिन मैं बैठें बैठें नेट पर सेर्च कर रहा था ठीक है कि ये है क्या क्योंकि मुंकि समझ मनी आ रहा था तो फिर मुसätte सब्धान के आए कि यह प् ठीक है तो तो मैंने पूछ यह तकलिफ कब बढ़ती जाता तो बोलता है जैसी सुबह में उठता हूं ना तब जाधा तकलिफ बढ़ती मौर्णिंग में डिस्चार्ज होता है चीके बहुत जादा आती हैं और धूल से हवा से दस्ट से इन चीजों से बहुत ज्यादा तकलि है अलर्जी देखाया कि अईर्वीड में सुना या पढ़ा है देखाय की अईर्वीड में लिखाय कि यलर्जी के लिए हल्दी वाला दूस्त बहुत फाइदिका होता है तो मैंने वह भी करने करके देख लिया तो मैंने कहा कि इन सब चीजों के बाद अभी मन में क्या चल तो बोलाएं इतना सब कुछ करने के बाद आराम मिलना चाहिए ना अराम नहीं मिल रहा है मैंने कहा और बोलता है नौज ब्लॉक भी होता है वूर से सास लेना पड़ता है बोलते बहुत दिक्कत होती है ठक जाता हूं बोलते बोलते क्योंकि नाग बंद रहती है ठीक है कमर म या कमरम कुछ चोट हो गई यह उसकी वेज़से हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है मैंने कहा मन कैसा होता है जब आपको तकलीफ होती है तो बोलता है अच्छा नहीं लगता नाग बहना साथ में की साथ उठना बैठना खराब लगता है कुछ लोग बोलते हैं इलाज करवाओ तो तो मुझे बुरा लगता सरमिंदगी महसूस होती है रख सब मैंने कहा और तो बोलता नहीं इसके अलाव और मुझे कोई विश्यस तकलीफ नहीं है मैं सब जारा इसी से परिसान हो रख साब बस इसी का इलाज कराना है तो मैंने कहा और इस गाट को लेके मन में क्या चल रहा है तो बोलता ही गाट को लेके मैंने नगपुर में भी चेक करा लिया था तो उनने बुला कि इसको ऑपरेशन करके निकालना पड़ेगा बट कोई विश्यस गाट नहीं है पर उनने कोई गारंटी नहीं दी कि यह ठी नहीं कराया ऑपरेशन नहीं कराया गले में भी दर्ध होता है जब यह सरदी बढ़ती तो गले मेंगी दरद होता है किया तुमका और लाया बोला की बस Strategic बुलेका मनें यहीं चल रहा है कि पूरी तरह से घुल जाए बिगर अप्रेशन की घुल जाए और वाकी कुछ नहीं होत्ते मैंने पूछा कि ओर के चाहरा देकत होती है यह द overlap to यह सा केस था तो इस केस पार्रक को समझ आइस केस में पिश्एन का क्या है कंसां कि यह इसका al93 है ala door देज जा नहीं रही है उसकी वहनों कॉसको फंस को बहुत तक आप पूसती रहा हो है न तो जैसे मेरे पास peso और सा बुखत बुरा लगता है जब इस इस चार्ज होता है बढ़ पूस ता रहता हूं न तो मुझे बुरा लगता है जैसे वह एडवोकेट साप का के मैं कोड कोड़ के वो पर पोस्टाओ तो बहुत बुरा हु़ा है मुझी तो इस इस इलमेंट फ्रॉम एमब्रास्मेंट दिरिगे कंऺृटि डाइनेमिक समिन देखेंगे एलमेंट इंबरी स्मेंट एंबराश्मेंट एंवेट्ट रूट्रिक है तो ये एलमेंट from embarrassment यह लेना है आपको दूसरा डिल्यूजन इंजुरी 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 इस बिंग बैस सेराउंडिंग्स वह सको ना आजू बाजू जे आजू बाजू से पानी से दस्ट से हवा से यह सब तकलीफ होती है ठीक है तो मेरे पास भी आया था दूसरे बहुत सारी सवाल किय लिए थे इवन ये भी बूचा था आयरवेदा हो में पिठी में अंतर है क्या और भी सवाल किये थे तो मैंने फिर लिया था रूब्रिक उसके लिए इनक्युजिटिव और देखिए सीदा सीदा वो कितना ध्यान रख रहा है अपना ठीक है कितना केरफुल बंदा है कि वह उसने खाना जिस जिस चीज़ों से उसको तकलीफ होती है उसने वह सारी चीज़ें अवाइड कर रहा है ठीक है और तो वह केरफुल हो गया यह और एक है उसने बोला कि इतना सब कुछ कर लिए तो फाइदा तो मिलना चाहिए ना और आपके पास आये हैं इसलिए है ठीक है तो है उसने के बाद उसको दिया था मैंने पंदर दिन का तीन दोस दिया था उसके बाद जब वो पेशेंट आया तो उसने बोला कि तो सब गांट हमें आराम नहीं है लेकिन उसकी जो सर्दी रिकरेंशी थी और जो खासी से बहुत ज़्यादा परिशान था तो ह कोई पी आप ईक लंबे टाइम तक चूशते रहते हैं तो फिर आप परिशान पील करने लगते हैं अपने आपको तंग फिल करने लगते हैं, कि वह समस्या कूछ तंग कर रही है तो दियोजद परसिक्यूटिट चीदा उप रहे है और वही परिसान Bali पाद यार रही है त तो मैंने इधर उदर पोटेंशी किया और यह सब किया इसके बाद फिर मुझे खास रिजल्ट नहीं मिला उससे ठीक है तो फिर मैंने उसको लैक एस दिया इस बार मैं यह कहना जारा हुम कि जब आपKK को वर्द्यान सब्सकों कि की रिमेडी हैं की रिमेडी हैंmeno इस सब में आपको लेके से सौर हाई उसाहिमिस कॉमन मिलेगा ठीक है तो कई बार जब हम इसको जैसे अभी उसने बोले कि रॉक्षाब उस दवाईयों से प्रॉब्लम हो रहे थी इसलिए मैंने छोड़ दिया तो यह अब्जेक्टिव रिजनेबल हो सकता है है ना अब पेश आइडि आफ मैरेज उसको ऐसा लगता है कहीं कि दबाईया रिगुलर चिपक तो नहीं जाएंगी मैरे से तो कई बार ऐसे पेशन्ट आएंगे आपके परस तो यह लाक एसे और हायो साहिमस का जो रूब्रिक्स हैं बहुत क्लोज रहते हैं तो कई बार जबाब का लेके से डिफरेंस भी बहुत सारे है ठीक है डिफरेंस बहुत सारे हैं बट अ क्लोज और जो पिश्चित के बार जन दरती है जो फील रहते हैं वह काफी क्लोज है तो इसलिए अभी मेरे पास एक रिगल का केसर चल रहा है तो उस केस में क्या है कि मैं जब वह जाएगा तो फिर हुआ फिर अभी मैंने उसको हाइसाहिमस दिया तो हाइसाहिमस से एकदम बैटर है ठीक है तो उसका रिपोर्ट आएगा तो फिर मैं आपको यह इसका वीडियो बनाता हूं तो यह जो लेकिस हाइसाहिमस बहुत क्लोज रिमेडी है मैंने दो केस पहले वी पोस्ट किये थे ज थीक हुए फाइनली हायोसाहिमस दिया था फिर फाइनली लैकस से ठीक हुए तो वह जो जो पिशेंट का रहता है फिर समझे और आप प्रिसायज होते चाहेंगे तो फिर वो डीडी समझझेगा ठीक है कमपलेशन के रूबर एक कंपलेशन बहुत छोटी छोटी बाताओं क को वो complain करेगा आई आप आपने अपने रवाई दी थी उस्से ऐसा हो गया ऐसी दवाई दिजिए उस्ति वाइड़ भाइड लागे वह भी दवाई गए जूसे लूज मोशन हो गए यह भी हो रहा है वह भी हो रहा है फिल्लिजन पॉसें बाए से बेडिसिन कंप्लेनिंग इंजूरी सपोज़ आफ तो यह साथ रूब्रिक्स में भी है हॉसाइमस में भी है बट कंप्लेन वह जो रूब्रिक है इस वे कम्प्लैनिंग कि फ़ल सेट चोड़ी बातों को कम्प्लैन करना वह लाकाश में थिक तो लाकाश का पेशेंट कई बार तो फिर आफ बिट्रेट बीम लैकाश से ज्यादा आपको हायोसाहिमस में मिलेगा ठीक है तो हायोसाहिमस बहुत समझ के आएगा बहुत समझ के दबाई लेगा लेकिस इसका बंदा रहता है एलाइट कॉसियस वह आएगा तो आपकी क्लिनिक पर आके बैठते जाएगा बट आजू बाजू सब चीज़ें देखेगा समझेगा इसलिए इनिसियेटिव लैकाउफ में ठीक है दोना चीज़ा है मेगरेटाइज डिजार टू सब्सक्राइब लकेशिय्ट गरेगा ङगा सब्सक्राइज इससे सांप को भी जब आप समझेंगे तो तो यह कि रमेडि है करूं साइमस और सौरी राकेशिस था उसको लिकासित दूचा इसके बाद से वह एकदम ठीक हो गया उसका लाइपोमा और और उसकी जो एलर्जी थे वह एकदम बैटर हो गए तो यह छोटा सा केस था थैंक्यू फर वाचिंग हाँ और मैं यह बोलना चाहरा हूं कि जो लोग इंट्रस्टेड हैं हमेपथी सीखने के लिए और सीखिए मैं कह रहा हूं सीखिए छोटा छोटा सा टिप्स बहुत काम आता है ठीक है माइंड मेथट के रूब्रिक्स से आप एंट्री ले सकते हैं बड़े-बड़े केसे सॉल्व कर सकते हैं इवन आपको पूरा रिमेडिन नहीं भी आता तो आपको एक छोटा सा रूब्रिक छोटा स चल सकते हैं अभी बहुत बड़ी इंट्रेस्टिंग रूब्रिक बताओं है उसाइमस का इस मेले के सज नहीं है तो है उसाइमस में एक रूब्रिक है डिल्यूजन अनिमल पर सन और अनिमल मतलब जो लोग है वो जानवर है ठीक है एंड जानवर कौन सा डिल्यूजन असने है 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 i in round her मतलब यह कि जो एनिमल है वह साप है और सांफ कभी भी आपके साथ डगा कर सकता है धोका कर सकता है तो जो भी वैक्तित होते हैं उसको जो सराउंडिंग्स जो लोग सराउंडिंग्स में रहते हैं जो उसको लगता है वो अपने हैं वो उसके ऊपर उसको ट्रस्ट कभी नहीं होता सस्पीसियस रहता है और उसको ऐसा लगता है कि वो तो ऐनीमल है वो भी साप है जो कभी भी डस सकते हैं उसको धोका दे सकते हैं ठीक है तो देखे इस ऐसे मैंना इसलिए मैंने बोला था कि हाउसाइमस बहुत ज्यादा सब्सक्राइब की रिमेडी है लेकिस बाद में एड हुआ है इसलिए अभी लेकिस इसको इस रूब्रिक पैड नहीं किया गया ठीक है अब बिट्रेट बिंक फिलिंग तो और भी रिमेडी ट्रीज में है जो नया रिमेडी एड हुआ है लाइक इगनेशिया नेट्रम यूर लैक एसे ठीक है हुआ सइमस यह एक दूरे मेडी और हैं कि तो इस तरीके से हाई साइमस का पिशेंट ना कि आसाइमस का पिशेंट बहुत तो आ बारबार पुछ लगों सब्सक्राइब इससे कुछ हो तो नहीं हो जाएगा तो नहीं हो जाएगा इस फिर मैं कहीं बाहर चला जाओंगा मुझे लाज तो कराना है तो डिलीजन वार एट बींग देखिए एक रूब्रेक है हमारे पर डिलीजन वार एट बींग तो यह पिशन ना वार में रहता है मतलब एक युद्ध है युद्ध है जो अपनी समस्याओं को सेटल करने के लिए वो युद्ध लड़ रहा है बीमारी से युद्ध लड़ रहा है और उसको ठीक करना चाहता है इस तरीके से हायुशाइमस पिशन होते हैं हायुसाइमस से बख़ बड़ी रमयदी है बहुत अच्छा-च्छे रूब्रेक्स है उसके ऐसा ही लैके सिसका है लैके सिसका यह क देता रहूं इविन मेरी तकलीफ कम हुआ तो नहीं हुआ वो ठीक है लेकिन बढ़ा तो नहीं इसलिए इसी डॉक्टर से और आज वो डॉक्टर अपने चेयर पर नहीं है उसका सिस्ट्रेंट बैठा है और वो पेशन्ट उसी ताइम पर आ गया तो वो से दवाई नहीं दिएगा क्योंकि उस डॉक्टर ने उसको रहाम लीद दिया है इस डॉक्टर ने कहीं गड़बड़ ना कर दिए ठीक है तो यह फिर आप बेटर बिंग अगे इस पीसे बैटर डिमेंड डिजायर इन बैड मेरेता है हाइश पीरिटेट रहता है ठीक है अफेक्टेशन में रहता है हाइश पीरिटेट भी रहता है अफेक्टेशन में रहेगा उसको डर नहीं लगता बोलेगे कि धरता नहीं हूं में ठीक है लेकिन फिर जब सच्वेशन पास आ जाती तो फिर वो डर नहीं लगता है ठीक है और लेकर सिसका डिल्यूजन चाम केनाट ब्रेक दी सब्सक्राइल होता है उसका जो जैसे टेस्ट होता जो एक बार टेस्ट लगता तो उस टेस्ट के पीछे भागता है ठीक है लेकर सिस्ट जैसे की लेकर सिस्ट आपके पास एक बार यदि वह ठीक हो गया तो फिर वह आपके पास ही आएगा कहीं पर भी रहेगा आपके पास याई वो उसको ऐसा रखता ही रुख समने क्या घजब की दवाई दी थिया एक बार महीं मेरा प्राप्लम ठीक हो गया और वह बताता फिर एगा के Sum & कि और क्या करेगा वह आएफ रिफर भी करेगा एक मेरे मेरे पास फेस्ट था उसको ना वह कहीं किसी प्रास्टुट्टिट्र उस lap तो उस बंदे को डिलिउच साफीर डियुजन रॉल रूंग डぜं अहने ये सब रूब्रिक के मैंने पूरा केसि केसी मेरे करोगे वहां तो इसको तकलीफ होती है तो मेरे पास आता है वह है तो यह यह इस तरीके के बंदे होते हैं लाक कैसे की के आप लोग फार रहना घेखिए तो आप लोग सीखिए, लर्न करिए और दूसरों को सिखाईए, हमें पैठी को spread करिए, तो इसलिए हमने एक class भी शुरू किया है, वो आप चाहें तो join कर सकते हैं, यहीं जिसको भी interest हो, join करना चाहते हो, तो वो लोग मुझे contact कर सकते हैं, thank you, thank you for watching.